हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं minakshi soni आप सबके साथ। फ्रेंड्स, आज मैं हूं नए टॉपिक के साथ में section 9। section 9 क्या है पहले तो हम ये जान लेते हैं इसका मतलब क्या है। यानी section 9 of a Hindu marriage act 1955, यानी 1955 का जो एक Hindu Marriage Act है, यानी हिंदू विवाह अधिनियम, उसी का एक धारा है section 9। इस धारा के अंतर्गत बताया गया है कि दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना, यानी कि इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना से तात्पर्य क्या है, आखिरकार ये सेक्शन कहना क्या चाहती है, इसका वास्तविक अर्थ क्या है। तो हम इन चीज़ों को फर्स्ट जान लेते हैं कि जब या तो पति या पत्नी में से कोई भी बिना किसी को बताए, यानी दोनों एक दूसरे से, कोई भी हो सकता है वो, या पति हो सकता है या पत्नी हो सकती है, बिना किसी युक्तियुक्त कारण के और एक दूसरे के साथ रहने से अपने आप को अलग कर देते हैं, यानी कि चाहे वो पति हो चाहे वो पत्नी हो, अगर वो दोनों एक साथ रह रहे थे पहले और बाद में बिना किसी कारण के, यानी कि कोई उनके बीच में ऐसा एक्सक्यूज़ देखने को नहीं मिलता है कि कोई कारण है भी और कोई कारण नहीं है और आपस में एक दूसरे से सेपरेट रह रहे हैं, तो उनमें से जो एक पीड़ित पक्षकार होता है, यानी पति हो तो पत्नी, अगर पत्नी है तो पति, तो वो विक्टिम कौन हो गया, पीड़ित। अगर पत्नी ने ऐसा किया है तो पति विक्टिम है, अगर सेकंड पार्टी ने किया है तो जो सेकंड पार्टी है वो विक्टिम है। तो वहाँ पर जो पीड़ित होता है वो फैमिली कोर्ट में जा कर के section 9 का जो आवेदन है वो प्रस्तुत कर सकता है, वहाँ पर वो पिटीशन लगा सकता है उस चीज़ की कि इस इस तरीके से मेरी पति या मेरी पत्नी बिना किसी युक्तियुक्त कारण के जो है सेपरेट रह रही है या मुझे छोड़ करके चला गया है या छोड़ करके चली गई है। तो इस तरीके की जो पिटीशन लगती है वो section 9 के अंतर्गत आती है और वह फैमिली कोर्ट में जाकर के ये पिटीशन लगा करके न्यायालय से जो है प्रार्थना करता है कि वो उसकी पति को या उसकी पत्नी को वहाँ बुलाएं और उनसे जो संतुष्ट होकर के एक उनके जो पुनः जो दाम्पत्य जो उनका अधिकार है, यानी उनकी जो शादी है जो टूटने के कगार पर होती है, तो वो उसको ना टूटने से बचाएं और उनके जो दाम्पत्य जो अधिकार है उनकी पुनर्स्थापना करें, यानी वापस से उन दोनों की लाइफ जो है बिगड़ी हुई है जो है उसको सेटल कर दें। तो इस ये है एक section 9 का वास्तविक जो अर्थ है वो section 9 का वास्तविक अर्थ यही है कि दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना करना। अब आगे बात करते हैं, हमने ये तो जान लिया कि वास्तव में section 9 है क्या, यानी दाम्पत्य जो अधिकार है उनकी पुनर्स्थापना हो गई। पिटीशन हमने अगर हमने दायर कर दी पारिवारिक न्यायालय में, तो क्या उसके बाद में वहाँ के जो आदेश होते हैं क्या उनकी पालना की जिम्मेदारी भी कोर्ट की होती है? तो मैं कहती हूँ नहीं, कोर्ट सिर्फ डिक्री जारी कर सकता है, यानी कि पीड़ित जो भी है उसने अगर वहाँ कोई पिटीशन लगाई है तो उस पर उसने कोर्ट ने डिक्री जारी कर दी, लेकिन डिक्री जारी करने के बाद में पति हो या पत्नी हो, आप यानी कोर्ट कोर्ट उनसे ज़बरदस्ती उसकी पालना नहीं करा सकता। अगर डिक्री जारी करने के एक साल के अंतर अंतर्गत, यानी एक साल का जो टाइम ड्यूरेशन है उसके भीतर भीतर अगर पति या पत्नी ने उसकी पालना नहीं करी तो ये है कि जो पीड़ित होता है उसको सेक्शन थर्टीन का फ़ायदा, एक ग्राउंड मिल जाता है उसको, यानी कि वो तलाक का जो एक आधार है, आप उसको ये कह सकते हो कि पति हो या पत्नी, वो उसको तलाक का एक आधार मिल जाता है। अच्छा, इसके बाद में एक प्रक्रिया और आती है इसके अंतर्गत कि कई बार पति या पत्नी दोनों में से कोई भी लगा देता है तो अगेंस्ट पार्टी थोड़ा सा घबरा जाती है या फिर डर जाती हैं, तो उनके लिए मैं थोड़ा सा ये बता देती हूँ, अगर हस्बैंड हैं तो उनको डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ एक सिविल का मैटर है, यानी कि सिविल केस और एक क्रिमिनल केस दो तरीके के होते हैं। तो जो सिविल का केस है उसमें इतना डरने की आवश्यकता नहीं है। और उनके लिए जो इसमें जैसे कि कई बार पत्नी बिना बताए, बिना युक्ति युक्त कारण के वहाँ से छोड़ के चली जाती है उनकी, तो उनके माइंड में ये रहता है कि कहीं वो कुछ करना दे, तो एक बचाव का पक्ष भी अपन इनको कह सकते हैं, जिससे कि अगर पत्नी के द्वारा इसके बाद में कोई डोमेस्टिक वायलेंस का या फिर और कोई केस का लगाया जाता है मुकदमा, तो उसमें उनको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल जाता है कि पुलिस एक तो इनको अरेस्ट नहीं कर सकती है, क्योंकि वो जब भी उनको पुलिस अगर अरेस्ट करने के लिए आती है तो पति जो है अपने पिटीशन की जो कॉपी उनके पास होती है वो उनको दिखा सकता है कि देखो मैं अपनी पत्नी के साथ में उसको रखना चाहता हूँ या रहना चाहता हूँ, तो मैंने ऑलरेडी न्यायालय में इस तरीके की पिटीशन लगा लगा रखी है, तो उससे उनको एक बचाव का पक्ष मिल जाता है। सेकंड, उनको अगर मेंटेनेंस वाली बात आती है C R P C one twenty five या डोमेस्टिक में, तो वो भी उनको नहीं देना पड़ता। वो न्यायालय से गुजारिश कर सकते हैं कि मैंने इस तरीके से पारिवारिक न्यायालय में section 9 की याचिका लगा रखी है और उसके बाद में वो उनको उनकी पत्नी चाहिए, ना कि अगर वो उनकी पत्नी उनके साथ में रहती है तो उनका भरण पोषण की भी वो जिम्मेदारी स्वयं उठाते हैं, तो इसलिए एक उनका बचाव का पॉइंट भी रहता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि section 9 के हमें कई सारे फ़ायदे मिलते हैं हस्बैंड्स के लिए। और यही वाइफ के लिए अगर बात आती है कि कोई पति उनको रखना नहीं चाहता है लेकिन वाइफ रहना चाहती है, तो सेम पॉलिसी उनके ऊपर लागू होती है, सेम रूलिंग उन्हीं पतियों पर लागू होती है ये कि वाइफ ने अगर section 9 दायर की हुई है पिटीशन और वहाँ पर हस्बैंड को हाजिर होना पड़ता है, उनके अगर हस्बैंड युक्तियुक्त कारण को वहाँ साबित कर सकता है एविडेंस के साथ में, तो कोर्ट उसी के अकॉर्डिंग डिक्री जारी करती है। लेकिन अगर वो साबित नहीं कर पाया तो वह पत, उसके यानी पिटीशन जिसने लगाई है, याचिकाकर्ता जो भी है, तो उसके फेवर में वो डिक्री जारी कर देती है और उनको वो पत्नी को स्वीकार करना पड़ता है और उनको रहना भी पड़ता है। अगर वाइफ को नोटिस मिलता है पति के द्वारा कि आप आओ, उसी तरीके से सेम प्रोसीडिंग है, पति को भी मिलता है वाइफ के द्वारा नोटिस, और नोटिस का अपन को रिप्लाई भी देना पड़ता है कि आप रहना चाह रखना चाहते हो। पतियों के लिए तो ये है कि आप रखना चाहते हो या नहीं रखना चाहते हो, जो भी आपकी पोजीशन है वो आप कोर्ट में आकर के तामील करके क्लियर करें, अपने एविडेंस दें कि क्या रीज़न है क्या नहीं है। अगर नहीं रखना चाहते तो क्यों नहीं रखना चाहते, अगर रखना चाहते हो तो आप तरीके से इनको रखें। हिदायतें दी जाती हैं यानी कोर्ट की तरफ से।
उसके अतिरिक्त अगर वाइफ को अगर ये नोटिस दिया जाता है तो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि उनको नोटिस मिला, वो आए आए नहीं भी आए, कोई ऐसा उनके पास हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है वाइफ के लिए कि वो कोर्ट में पेश हो ही हो। अगर वो उनकी मर्ज़ी नहीं है, नहीं जाना चाहती तो वो नहीं भी हो सकती हैं, ठीक है। और कोर्ट इस चीज़ का वन ईयर तक वेट करती है। अगर उसमें महिलाएँ जो पत्नी है वो हाजिर नहीं होती है तो वन ईयर के बाद में कोर्ट वन साइड डिग्री दे देती है और एक डाइवोर्स का ग्राउंड बन जाता है ये। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि section 9 क्या है, इसकी प्रक्रिया क्या है, दोनों हस्बैंड और वाइफ के लिए क्या-क्या रूल्स अप्लाई होते हैं यहाँ पर और किस तरीके से पिटीशन वो लाग, जो पिटीशन लगाई गई है तो उनके बाद में पिटीशन लगाने से लेकर के डिग्री तक की प्रोसीडिंग क्या है। तो आई थिंक मेरे स-, अ, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी आपको कोई भी कंक्लूज़न है या आपके कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट में जा कर के वो डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, जिससे मैं आपके जो सवाल बनते हैं या फिर और आपके माइंड में कोई क्वेरीज होती हैं तो मैं आप उन जो सवालों के जवाब और उन क्वेरीज को दूर कर सकूं। तो आई होप कि मेरी वीडियो के माध्यम से आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आया होगा, ज़्यादा नहीं कहूँ तो थोड़ा बहुत तो आया ही होगा। और मेरे फ्रेंड्स जो इस तरीके की अगर कंडीशन में हैं या कोई भी महिला, मेरी दोस्त, मेरे, अ, भाई बहन, छोटे जो बड़े जो भी हैं, तो उनको एक हेल्प मिली। और थैंक यू.